तो हे गाइस, क्या आप भी अपने बैटरीज वगैरह जब भी खरीदते हो अपने लैपटॉप के लिए तो आपको क्या पता है कि कैसे चेक करते हैं? तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर कोई भी नया जब बैटरी आप खरीदते हो अपने लैपटॉप के लिए, या फिर अगर आपकी करंट बैटरी बेसिकली जो आपकी लैपटॉप है उसकी बैटरी के अगर हेल्थ मतलब कितना परसेंट वो सही है, कितना लाइफ चलने वाला है और कितना रहना चाहिए और फिलहाल अभी उसमें कितना लाइफ बचा हुआ है, तो इस वीडियो में आपको पूरी तरह से बताऊंगा। उसके लिए आपको जो है ना मैं अपने डेस्कटॉप पर लेके आ गया हूँ। सिंपल सा स्टेप है, दो मिनट की वीडियो है, पूरा देखो और वीडियो को तुरंत लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब जरूर करना। आपको जाना होगा यहाँ पे विंडोज पे, यहाँ पे जाकर के आप क्लिक कर दो CMD करके लिखो। उसके बाद में यहाँ पे आएगा कमांड प्रॉम्प्ट, इसके अंदर में जैसे आप ओके करोगे दोस्तों आपको जो है ना कुछ इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या लिखना है, P O W E R power C F G, इतना लिखने के बाद में एक स्पेस, फिर बार, उसके बाद में लिखना है B A T T R Y R E P O R T। देख सकते हो एग्जैक्टली आपको यही लिखना, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी ये एक्चुअली दे दूंगा, आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो। उसके बाद में सिंपली आपको जो है ना एंटर करना है। एंटर करने के बाद में आपको कुछ पाथ यहाँ पे आ जाएगा, इसको बस यहाँ पर इतना से कॉपी करो और कोई भी एक फोल्डर फोल्डर एक्सप्लोरर ले लो। होने के बाद में यहाँ पे जो एड्रेस बार है यहाँ पे जाकर के इसको पेस्ट करके दोस्तों बस एंटर करो। जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर रहेगा वो आपको ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको जो है ना बैटरी का नाम, कौन सी कंपनी का है, हर चीज डिटेल यहाँ पे दे देगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको मेन चीज करना है कि आपको दिखा रहा है डिजाइन कैपेसिटी, तो बेसिकली जो ना आपकी जो भी नंबर दिखाएंगे तो वो जो है ना एक्चुअली जो रहेगा, जो बैटरी जब मैन्युफैक्चर हुआ है तो एक्चुअली कितनी मिली वॉट्स का, यहाँ पे मिली एम्प नहीं आता है दोस्तों, यहाँ पे मिली वॉट्स आता है। तो Laptops की बैटरी आगे हमेशा जो है ना मिली वॉट्स में कैलकुलेट किया जाता है और मोबाइल्स में मिली एम्प किया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो एम डब्ल्यू एच है, इसका मतलब है मिली वॉट्स। तो एक्चुअली डिजाइन किया गया था 54,994 मिली वॉट्स के लिए, बट फिलहाल अभी जो है ना इसका लाइफ बचा है 52,250। तो आप जब भी चेक करोगे तो आपको जो है ना ये नंबर्स आपको दिखेगा। तो ये आपका जो है ना current total battery holding capacity यानी लाइफ कैपेसिटी है। तो आप जो है ना ये सभी चीजें दिखा करके अपने दोस्तों के लैपटॉप में भी चेक कर सकते हो, थोड़ा मतलब अपना टैलेंट दिखा सकते हो। अब मैं आप इसको जो है ना कैसे परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं, कन्वर्ट करते हैं वो बताऊंगा, और कुछ और माइन्यूट इंफॉर्मेशन आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको जो है ना मतलब दिमाग बढ़ेगा। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, एक कैलकुलेटर ओपन कर लेंगे और कैलकुलेटर मैंने इस तरह से एक कैलकुलेटर ओपन कर लिया। तो आपको करना क्या है पता होगा, ये वाला जो नंबर देख रहे हो जो फुल चार्ज कैपेसिटी है उसको पहले टाइप करना होगा। तो ये है 52,250, उसके बाद में डिवाइड बाय ऊपर का जो नंबर है 54994, ऊपर का मतलब डिजाइन कैपेसिटी वाला, आपको सिंपली कर देना होगा एंटर। उसके बाद में यहाँ पे इनटू डाल करके इसको 100 से मल्टीप्लाई कर देना है और दिख रहा है दोस्तों 95, यानी मेरा लैपटॉप का बैटरी 95% अभी जो है ना इसका लाइफ बचा हुआ है। तो आप भी ऐसा चेक कर सकते हो, ठीक है।
अब नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है नीचे अगर आप जब स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये आपको पूरा दिखा देगा कब कब बैटरी चार्ज हुआ है, कब कब बैटरी पे आपका लैपटॉप चला है, मतलब पूरा इंफॉर्मेशन लास्ट थ्री डेज का है। ये वाला आपको दिखा देता है कब कब बैटरी एक्चुअली में यूसेज हुआ है टाइम फ्रेम के हिसाब से, और बहुत सारे डिटेल है, आप चेक कर सकते हो। आपको एक मेजर इंफॉर्मेशन मैं दिखाता हूं। सबसे नीचे आओगे तो यहाँ पे दिखाएगा बैटरी लाइफ एस्टिमेशन, यानी जब भी आप बैटरी खरीदते हो तो क्या आपको पता रहा, आप चेक कर सकते हो कि बेसिकली कि भाई अभी जो है ना करंटली इस बैटरी का लाइफ कितना है। तो यहाँ पे जैसे देखोगे तो यहाँ पे लिख के रखा है एक्चुअली जो है ये वाली बैटरी को मैन्युफैक्चर किया गया है बैटरी बैकअप देने के लिए कितना, पाँच घंटे फिफ्टी फाइव मिनट्स के लिए, बट अभी के लाइफ के हेल्थ के हिसाब से पाँच घंटा थर्टी सेवन मिनट्स तक ये मुझे बैकअप देगा। तो कुछ इस तरह से आप चेक कर सकते हो। वीडियो को तुरंत लाइक कर दो क्योंकि बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। और दोस्तों चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना, कमेंट में मुझे लिख करके बताना कि नेक्स्ट आपको किस चीज़ पे वीडियो चाहिए, क्या इंफॉर्मेशन चाहिए। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय माय डियर फ्रेंड.